Welcome to all on a platform of NEESHO ACADEMY. आज हम क्लास इलेवेंथ की पॉलिटिकल साइंस का third chapter election and representation का पार्ट सेकंड डिस्कस करने जा रहे हैं। पार्ट फर्स्ट ऑलरेडी प्लेलिस्ट में अपलोडेड है। इसे देखने से पहले आप वो देख लो ताकि आपको ये समझ आ जाए कि इलेक्शन कमीशन क्या है, इलेक्शन होता क्या है, व्हाटएवर जो हमने वहाँ डिस्कस कर लिया उसे आप देख जरूर लो। स्टार्ट करते हैं इसे। Can there be a free and a fair election without democracy? तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि फ्री और फेयर इलेक्शन हो सकता हो बिना डेमोक्रेसी के? चलो डिस्कस करते हैं कि ऐसा पॉसिबल है या नहीं है। Democratic election are held in accordance with the following principles. तो देखते हैं कि हमारे यहाँ जो इलेक्शन होता है, क्योंकि हम इंडिया के अंदर डेमोक्रेसी है और इंडिया वो कंट्री है जो डेमोक्रेसी को रियलिटी में रिस्पेक्ट भी करती है, तो डेमोक्रेसी में इलेक्शन के लिए कौन सी चीज़ें चाहिए हमें? जैसे सबसे पहली चीज़ एडल्ट फ्रेंचाइजी। तो हमें पता है एडल्ट फ्रेंचाइजी, जिसे हम यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी भी कहते हैं, ठीक है, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज भी कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि कोई भी 18 इयर्स ओल्ड पर्सन, चाहे किसी भी कास्ट का हो, किसी भी जेंडर का हो, ठीक है, किसी भी जगह रहता हो या किसी भी तरह का वर्क करता हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो राइट टू वोट है उसके पास, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो, और वो वोट दे सकता है। The first important question arises as the who has the right to vote. तो सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि राइट टू वोट किसके पास है। The principle of the democracy is the that all busy people should get the right to vote and every person should have a equal value and it's also necessary to protect the privacy of the vote. तो ठीक है, सबके पास इक्वल वैल्यू है और सबके पास प्राइवेसी है। देखो, आप जब वोट देने जाते होगे या आप अपने पेरेंट्स से पूछना, जब वो वोट देते होंगे तो उस समय वो अकेले होते हैं और वैलिड वोट के पास कोई नहीं होता, जो ईवीएम मशीन होती है, और उनकी अपनी मर्जी होती है, वो किसी को भी वोट दे सकते हैं। उन्हें कोई नहीं कह सकता कि आप इसे वोट दो, उसे वोट दो। इनफैक्ट जब आपके यहाँ इलेक्शन होते हैं ना, तो आपके यहाँ पे जो रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, नेता होते हैं, वो कंबल बांटते हैं या लड्डू बांटते हैं या दारू की बोतलें तक देते हैं। ये सारी चीज़ें करप्ट प्रैक्टिसेस होती हैं, ये सारी गलत चीज़ें होती हैं और ऐसा करना अलाउड नहीं होता। बट फिर भी हमारे यहाँ चीज़ें करी जाती हैं बिकॉज हम सोचते हैं चेंज कैसे आएगा, चेंज हमसे आएगा जब हम लोग चीज़ों को समझेंगे, चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे। ऑब्वियसली आने वाले टाइम में पॉलिटिक्स का भी एक अलग रूप होगा, क्योंकि हम जनरली बात करते हैं क्या किसी को पॉलिटिशियन बनना है, लोग कहते हैं पॉलिटिशियन तो वो बनते हैं जिन्हें करप्शन करना होता है, जिन्हें गलत करना होता है। बट नहीं है, ऐसी बहुत सी कंट्री है जहाँ पे पॉलिटिक्स भी एक अच्छा प्रोफेशन माना जाता है और ऐसा ज़रूर होगा आने वाले टाइम टाइम में। अच्छा, अगला देखते हैं कि डेमोक्रेसी में इलेक्शन कराने के लिए क्या ज़रूरी है। Choice of choice in election, ठीक है, तो इलेक्शन में चॉइस होना भी बहुत बड़ी बात है। अब मान के चलो बंदे ही गिनती के दो खड़े हैं, अब उनमें से आपकी चॉइस क्या, किसी एक को दोगे नहीं दोगे, तो ऑप्शंस होना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है।
The other question, अब दिख रहा होगा ना ठीक से, the other question involve in it is who can participate in election. तो Election में पार्टिसिपेट कौन कर सकता है? देखो इसके लिए क्राइटेरियाज है कि कितनी एज होनी चाहिए, आपके पास प्रॉपर्टी भी देखी जाती है, साथ साथ ये भी देखा जाता है कि पर्सन किस तरह का है, ठीक है। In democracy different parties and candidate descended to the electoral arenas. It is the wish of a voter to vote in a favour of any candidate और अ पार्टी। तो देखो आपकी मर्जी, आप किसी को भी वोट दे सकते हो, बट मेरा ये जस्ट अ ओपिनियन है, कोई एडवाइस नहीं है। जब भी आप किसी को भी वोट दो ना, आप वोट इस बेसिस पे मत दो कि यार वो तो हमारी कास्ट का है, वो तो हमारी कम्युनिटी का है। नहीं, आपको वोट देना है लोगों के वर्क के हिसाब से कि वो किस तरह का वर्क करता है, क्या वो पर्सन आपसे बात भी करता है, it means क्या वो पर्सन आपके रिचनेस में है भी या नहीं, कल को आप वो जीत जाएगा जब Election, तो क्या वो आपके किसी काम को करेगा भी नहीं करेगा या फिर घूमेगा। वोट हमेशा इस बेसिस पे दिया जाता है। और कभी भी आइडल, आइडल वर्शिप मत करो। जो हमारे यहाँ होते हैं ना आइडल वर्शिप की हम मूर्ति पूजा कर रहे हैं कि हम मानते हैं कि यही नेता है, कभी भी ना पार्टी को वोट दो, पर्सन स्पेसिफिक मत दो, क्योंकि देखो पर्सन आज है कल नहीं है, वो तो चला जाएगा, लेकिन पार्टी रहेगी, पार्टी की आइडियोलॉजी ज़रूर रहेगी। तो आज के समय जो चलता है ना कि हम पर्टिकुलर बंदे को देख के वोट दे देते हैं, फिर उसकी गवर्नमेंट आती है, तो ये गलत चीज़ें हैं। Election take place from time to time, तो आपको पता है Election टाइम टू टाइम होता है। जनरली इंडिया में फाइव ईयर्स का टाइम है Election के लिए। In a democracy election come after a certain period, that it is every fourth year और every fifth year. The Rajya Sabha is not divided into a state in India. On the third of each second year is retired. तो आपको जैसे कि पता है कि हमारे यहाँ लोकसभा है वो फाइव ईयर्स के लिए होती है और जो राज्यसभा है वो सिक्स ईयर के लिए होती है। और राज्यसभा के अंदर हर टू ईयर्स, दो साल बाद उसके जो वन एंड थर्ड मेंबर होते हैं वो क्या हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं। तो ये चीज़ हमें पता है। और ऐसी बहुत सी कंट्रीज़ है जहाँ पे फोर इयर्स के लिए प्रेसिडेंट बनता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है पर्टिकुलर कंट्रीज़ में, पर्टिकुलर प्लेसेस पे कि उनका कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, किस तरह से उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम कर रखा है। अच्छा, अगला क्या है, role of the election commission. अब Election कमीशन का रोल क्या है, तो हमें जैसे पता है कि हमारे यहाँ पे एक Election कमीशन है, आर्टिकल 324 से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है। Election कमीशन को हमारे यहाँ जब बनाया गया था तो हमें इसे यही से इसे ये सोच के बनाया था कि हमारे यहाँ जो वोट्स होंगे काफ़ी अच्छी तरह से होंगे वोटिंग्स, और हम इलेक्शंस को काफ़ी अच्छे वे में कंडक्ट कराएँगे। और ऐसा है भी। हमारे जो पहले Election कमिश्नर थे वो सुकुमार सेन थे। करंट के ज़रा आप कमेंट करके बताओ कि अभी Election कमिश्नर कौन है इंडिया के, ठीक है, और उन्हें ओथ कौन दिलवाता है, शपथ कौन दिलवाते हैं, ठीक है।
In democracy there is a no pressure on the voters. Election commission in India directs and organize all election to parliament and state assemblies. Election commission takes many steps to ensure independence and the fairness of election. तो याद रखना हमारे यहाँ जो Election कमीशन है वो बहुत सारे Election को कंडक्ट करवाता है। बस कौन सा Election कंडक्ट नहीं कराता Election कमीशन ऑफ इंडिया, याद रखना पंचायत का और म्यूनसिपैलिटी का। पंचायत का, म्यूनसिपैलिटी का election state election commission conduct करवाता है। बाकी सारे Election, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, स्टेट लेजिस्लेचर का हो, ठीक है, लेजिस्लेटिव असेंबली का हो, और भी कोई भी डिफरेंट Election हो, उसे कौन कंडक्ट करवाएगा? Election कमीशन ऑफ इंडिया करवाएगा, ठीक है। अच्छा, electoral system in India, first past the post system means win with the highest vote. तो आपको पता है हमारे यहाँ दो तरह की वोटिंग सिस्टम है, एक है फर्स्ट पास द पोस्ट और एक है proportional representation. First past the post का हम जनरली यूज़ करते हैं, हमारे लोकल इलेक्शंस हो गए या वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट के Election को छोड़ के जो भी हमारे यहाँ अदर इलेक्शंस है उसमें हम इसी का यूज़ करते हैं। यूज़ करने की वजह थी क्योंकि हम ब्रिटिश गवर्नमेंट के गुलाम रहे थे, we were the slave of a Britishers, और वो इसी को फॉलो करते थे मेथड को। फिर as the passing of a time हमने दूसरी चीज़ को भी अडॉप्ट किया, प्रोपोर्शनल Representation, जिसमें हम प्रेसिडेंट का Election डिस्कस करते हैं, ठीक है। In most of the countries the system of a victory with the highest vote is prevalent. The first past, the first past the post says in English the same system in prevalent in the United States and in Canada. These countries have a single member election zone, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, सिंगल मेंबर होता है इनका जो Election कमीशन होता है। हालाँकि इंडिया में भी था कि Election कमीशन पहले सिंगल मेंबर बॉडी थी, फिर वो चेंज हुई, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे Election कमीशन के साथ अब डीलिमिटेशन कमीशन भी है जो Election कमीशन की हेल्प करने के लिए बनाया गया है, ठीक है। अब बात करते हैं defect of the system with the most votes. अब इसके डीमेरिट्स क्या हैं, ठीक है। This is the system and the democratic unfair because it is not necessary for the majority of a voters to vote in a favour of the candidate who has won the most votes, ठीक है। तो हमने देखो, हमें ये चीज़ पता है कि जो फर्स्ट पास द पोस्ट है वो हम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं हमारे यहाँ, बेसिकली जो हमारे लेजिस्लेटिव असेंबली का Election है। अब जो हमारे यहाँ प्रोपोर्शनल Representation है उसका हम यूज़ किसके लिए कर रहे हैं, हमें पता है प्रेसिडेंट के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना, वोट का एक कोटा डिसाइड होता है। जैसे कि आप, आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितना है, वन लाख वोट्स डिसाइड है, ठीक है। अब एक सेकेंड, हाँ, आप यहाँ पे टोटल देखो, यहाँ पे क्या एग्जाम्पल दे रखा है कैंडिडेट का। अब यहाँ पे जो ऑप्शन ए है उन्हें कितने वोट्स मिले हुए हैं? वन लाख मिले हुए हैं। सेकंड को कितने मिले? एटी थाउज़ेंड ठीक है, सी वाले को कितने मिले? सेवेंटी थाउज़ेंड डी वाले को कितने मिले? फिफ्टी थाउज़ेंड अब ये जो फ़र्स्ट पास दी पोस्ट है ना, इसमें ये नहीं देखा जाएगा कि किसको कितने परसेंट वोट मिले हैं, इसको ये देखा जाएगा जितने पर्सन खड़े हुए हैं। सिंपल सी बात, चार बंदे हैं ना A B C D candidate इन चार में से सबसे ज़्यादा वोट किसे मिले? आपने कहा सर ए को मिले तो बस ए जीत गया। अब इस बात से फ़र्क ही नहीं पड़ रहा कि भाई बी को कितने मिले हैं, बी को भी एटी थाउज़ेंड मिले हैं, बी को कितने कम वोट मिले हैं, ट्वेंटी परसेंट ही तो कम मिले हैं इसे, तो कुछ सीटें बी को भी दे दो, बट ऐसा नहीं है, जिसको सबसे ज़्यादा सीटें मिलेगी वही जीत गया। अब देखो ओवरऑल एक बात करते हैं, एक दिमाग लगाते हैं, टोटल ये वोट्स कितने हैं, देखो सेवेंटी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, वन लाख ट्वेंटी हो गया और ये एटी, टू लाख हो गया, इसे मिला के थ्री लाख, टोटल वोटिंग कितनी हुई? थ्री लाख की हुई। उसमें से जीतने वाले को कितने मिले? एक लाख को। अरे एक बात हो, जीतने वाले को एक लाख मिले, बाकी दो लाख लोग तो चाहते ही नहीं है कि ए जीते, बट फिर भी वो जीत गया, क्योंकि हमारे यहाँ फर्स्ट पास दी पोस्ट का मीन ही यही है कि इलेक्शन में जिसको अन्यों के मुकाबले जो भी अदर रिप्रेजेंटेटिव है उनको छोड़ के जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिले वो जीत गया। तो इसीलिए एक ऐसा मेथड है इसमें वो लोग भी जीतते हैं जिन लोगों को लोग चाहते ही नहीं है कि वो नेता बन के आए, ठीक है। अच्छा, this method is not in the interest of minority in the less powerful political parties. तो सिंपल सी बात है यार, देखो माइनॉरिटी का मतलब ही यही है कि जिनकी संख्या कम हो। अब जिनकी संख्या कम है वो लोग कहाँ से आएंगे बेचारे, तो उनकी कभी सरकार आ ही नहीं पाती। इसीलिए इंडिया में ये बात करी जाती है कि हमें प्रोपोर्शनल Representation करना चाहिए कि जितने परसेंट वोट मिले उतने परसेंट सीट मिले, बट ऐसा नहीं है। इंडिया में फर्स्ट पास दी पोस्ट है जिसकी वजह से किसी पार्टी को केवल दूसरी पार्टी के मुकाबले कुछ वोट ज़्यादा मिलते हैं, लेकिन सीटें वो सारी रख लेता है अपने पास, ठीक है। They do not get seats in the ratio in which they get votes. In 1984 the Bharatiya Janata Party and the Marxist Communist Party got seats in the ratio of a seats they would have got 40 and the 31 seats respectively. तो देखो ना, सेम इलेक्शन है, सेम वोट मिल रहे हैं, लेकिन सीट्स अलग मिल रहे हैं। ऐसा पहले होता था जब लगातार थ्री टाइम कांग्रेस जीती थी और जब फर्स्ट इलेक्शन हुए थे तो सेकंड जो पार्टी थी जिससे सबसे ज़्यादा वोट मिले थे कांग्रेस के बाद वो थी कम्युनिस्ट पार्टी, जिसे सोलह वोटें मिली थी, सॉरी सोलह सीट्स मिली थी, लेकिन वोट तो अच्छे मिल गए थे। यही प्रॉब्लम है कि हमारे यहाँ फर्स्ट पास दी पोस्ट में केवल ये देखा जाता है जीता कौन है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कितने परसेंट वोट मिले हैं। अब why did India adopt the win system, यानी इंडिया में जो फर्स्ट पास दी पोस्ट है उसे हमने क्यों अपनाया है, पढ़ते हैं इसे भी। The main advantage of this system are to be easy, this makes the voters easier to understand. देखो सबसे बड़ी बात थी जब इंडिया को फ्रीडम मिली थी, लगभग इंडिया के अंदर जो पॉपुलेशन थी थर्टी थ्री करोड़ की, और उसके बाद जो इंडिया के अंदर और प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी कि देखो पार्टीशन हुआ, फिर सिक्सटीन सेवनटीन करोड़ पीपल थे हमारे यहाँ, फिर हमने इशू क्रिएट करे कि यार हमें समझ नहीं आ रहा इलेक्शन करवाना कैसे है। हमने लाखों की संख्या में लोगों को शिक्षा दी, एजुकेशन दिया कि यार ऐसे ऐसे इलेक्शन करवाने हैं। अगर हम प्रोपोर्शनल Representation कराते ना तो बहुत टफ था। अभी आगे डिस्कस करेंगे।
तो हमें समझ आएगा कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन कितना टफ है, फर्स्ट पास द पोस्ट कितना ईजी है, जितने खड़े हैं उनमें से जिसको सबसे ज़्यादा वोट मिल जाए वो जीत गया, ठीक है। अगला क्या है second, under this system the chances of the single party gaining a majority are increase, it strengthens the political stability in the country. तो ईजी होता है, किसी एक सिंगल पार्टी का जीतना निश्चित होता है। इन केस अगर कोई सिंगल पार्टी नहीं जीतती तो क्या होता है, दोबारा से वोट होगा, बट ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, एक आधा वोट तो किसी को ज़्यादा मिल ही जाएगा, ठीक है। थर्ड क्या है, this progress has given a fillip to the development of the the party system in the countries such as England and the America. The this has given the these countries are strong government, ठीक है। तो ऐसी कुछ कंट्री, ठीक है, जहाँ पे बहुदलीय, ठीक है, ये मल्टी पार्टी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे तो केवल दो पार्टियाँ होती है इंग्लैंड और अमेरिका ऐसी कंट्री में, तो यार यहाँ पे तो इतने इश्यू नहीं होंगे, ठीक है। बट इंडिया में सोचो, इंडिया के अंदर मल्टी पार्टी सिस्टम है, कैसे डिसाइड करोगे? अमेरिका में तो दो पार्टी है, डेमोक्रेट है, रिपब्लिक है, कोई ना कोई तो जीतेगा ही भाई। बट इंडिया में क्या है, आए दिन कभी कोई किसी नाम पे खड़ा हो रहा है, कोई किसी नाम पे खड़ा हो रहा है, तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है इससे। Method of a proportional representation, इसे डिस्कस करते हैं, ठीक है। The whole country is consider only a one election area, पूरी कंट्री को एक माना जाता है, ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ कंट्री है इसके 28 स्टेट है, अलग अलग इलेक्शन नहीं, पूरी कंट्री को एक माना जाएगा। List system when a country is divided into a several separate constituencies, ठीक है, एक लिस्ट सिस्टम होती है और पूरी कंट्री को जब बांटा जाता है उसके बेस पे बांटा जाता है। Cumulative voting system, under this system of voter has many votes as the candidate are to be selected. सबसे बड़ी बात है जो इसके अंदर वोट होते हैं ना, उसके पास पर्टिकुलर जो बंदा वोट दे रहा है उसके पास ऑप्शंस होते हैं ए बी सी डी, वो किसी को भी इलेक्ट कर सकता है और ऐसा नहीं है उसका वोट वेस्ट हो रहा है। अगर उसका ए कैंडिडेट नहीं जीतता तो उसका वोट अपने आप बी को ट्रांसफर हो जाएगा, यानी जो उसने प्रेफरेंस रखी है। अभी डिस्कस करते हैं कैसे। Proportional representation of the single transferable system. This system was the first suggested by the Thomas Hare and the was first introduced in Denmark. तो आप थोड़ा सा याद रखना, सबसे पहले कहाँ सजेस्ट हुआ था भाई? सबसे पहले सजेस्ट हुआ था डेनमार्क में, करा किसने था? थॉमस हेयर। तो थोड़ा सा ना ये याद रख लेना। अब किसके लिए यूज़ होता है इंडिया में याद रखना, प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए, मेंबर ऑफ राज्यसभा के लिए और member of the legislative council के लिए होता है, ठीक है। अब मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल शायद आप लोगों ने ना सुना हो कभी, लेकिन राज्यसभा सुना होगा तो आपको पता होगा हमारे यहाँ छः ऐसे स्टेट हैं जहाँ बाई कैमरलिज्म है, जिनके लिए एक ट्रिक है छोटी सी जिसे हम कहते हैं कुंभ जेट, ठीक है। जे से जम्मू कश्मीर कट कट चुका है, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ठीक है। तो इनका जो इलेक्शन होता है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के बेस पे ही होता है।
अब देखो राज्यसभा का इलेक्शन कैसे है। Rajya Sabha is the permanent body, one third of its member retires, ठीक है। अब हर सेकेंड ईयर में क्या होता है, इसके वन थर्ड मेंबर रिटायर्स हो जाते हैं। अब representatives of each state are elected by the member of the assembly, जो मेंबर ऑफ असेंबली होते हैं, ठीक है, स्टेट के, वो इलेक्ट करते हैं, ठीक है। Method of the proportional representation होता है। अब कोटा कैसे डिसाइड होता है? Every voter will have the right to vote only one vote but it can be reveal one two three four preference, ठीक है। आपके पास वोट तो एक है बट आप प्रेफरेंस दे रहे हो कि मानो एक व्यक्ति इसका नाम है राम, अगर राम, देखो भाई मेरा वोट सबसे पहले राम को जाएगा, अगर राम नहीं जीतता ना तो मेरा जो वोट है वो सेकंड नंबर पे श्याम को ट्रांसफ़र कर देना, अगर श्याम भी नहीं जीतता तो मेरी थर्ड प्रेफरेंस किसको दे देना, राधा को दे देना, अगर राधा नहीं जीतती तो फोर्थ प्रेफरेंस मेरी लक्ष्मण को दे देना। तो ऐसे करके आपकी जो प्रेफरेंस है वो बदलती जाती है, लेकिन आपका वोट कभी वेस्ट नहीं होता इसके अंदर। Next to the name of the candidate, the candidate has to get a certain number of votes win an election. This number is a called a quota. और ये कोटा का नंबर क्या है, इसका सिंपल सा मतलब है फिफ्टी परसेंट प्लस वन। जैसे आपके फिफ्टी परसेंट प्लस वन हो गए, आपका कोटा पार हो गया और आप इलेक्शन जीत गए। Minimum number of votes required for a candidate to win a seat, ठीक है। अब देखो ये तरीका है, बड़े आराम से समझते हैं इसे और ईजिली समझ आएगा, ठीक है। इन केस नहीं समझ आता कमेंट करना, पर्टिकुलर इसकी एक अलग से वीडियो बना लेंगे। देखो सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम, ठीक है, क्या होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम का मतलब है कि एक एक करके आपका वोट ट्रांसफर होगा। मान के चलो ये कितने कैंडिडेट है, चार candidate A B C D खड़े हैं। प्रेफरेंस क्या है, ए ने कहा कि मेरा जो है ना वोट है, मेरी प्रेफरेंस क्या है वो सेकंड को दी जाती है, ये राउंड है, पहला राउंड चल रहा है। बी ने कहा मेरी जो प्रेफरेंस है वो पहले ए को दी जाएगी, यानी नंबर एक को। सी ने कहा मेरी नंबर फोर को, डी ने कहा मेरी नंबर थ्री को दी जाएगी, ठीक है। अब टोटल वोट्स कितने हैं, हंड्रेड है। ए ने ए को टोटल वोट कितने मिले, थर्टी फाइव मिले, बी को कितने मिले, ट्वेंटी सेवन, सी को ट्वेंटी, डी को एटीन। अब क्या होगा, राउंड क्लोज हो गया, पहला राउंड खत्म हो गया। जीतने के लिए क्या चाहिए, जीतने के लिए चाहिए आपको फिफ्टी वन, क्योंकि हंड्रेड का हंड्रेड की मेजोरिटी क्या होगी, फिफ्टी परसेंट प्लस वन, जिसे हम फिफ्टी वन बोलेंगे। तो हम ये देखेंगे पहले राउंड में सबसे कम वोट किसे मिले हैं। अब देखो पहले राउंड में सबसे कम वोट किसको मिले हैं, रेड से करते हैं जल्दी याद हो जाता है ना। पहले राउंड में सबसे कम वोट किसको मिले हैं भाई, सबसे कम वोट मिल गए हैं यहाँ पे एटीन को, डी को। तो हम क्या करेंगे, डी को काट देंगे। अब एक बात हो, जो डी वाला बंदा है उसने अपनी प्रेफरेंस दी होगी। अब एटीन परसेंट ने प्रेफरेंस दी होगी ना कि अगर हमारा व्यक्ति थर्ड नंबर वाला ना जीते तो हमारे वोट को सी को दे देना या बी को या ए को। तो अब सेकंड राउंड की वोटिंग होगी और ए को यहाँ से देखो काट दिया गया, हटा दिया गया। अब देखो सेकंड राउंड शुरू हुआ, तो second preference was from the eighteen ballot paper. अभी एटीन बैलेट पेपर किसके थे, याद करो जरा, यहाँ पे अभी डिफाइन किया था डी के थे।
Preference votes A B C में कैसे बटे हैं? अब देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, ए को थर्टी फाइव थे पहले, बी को ट्वेंटी सेवन, सी को ट्वेंटी, देखो कंफर्म कर लो, यही था। अब डी ने क्या कहा था कि भाई मेरे ना फाइव वोट्स किसको, ए को दे देना, इलेवन वोट्स किसको दे देना, बी को, और मेरे टू वोट्स किसको देना, सी को। अब फिर से काउंटिंग होगी, देखेंगे कितने हो गए। जब तक किसी एक को फिफ्टी वन वोट नहीं मिल जाते मिलते, मेथड सेम चलता रहेगा, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, ए को कितने मिल रखे हैं भाई फोर्टी, बी को कितने मिल रखे हैं थर्टी एट, सी को ट्वेंटी टू। अभी भी किसी को फिफ्टी वन नहीं मिले। अब जिसके कम है उसको हटा देंगे, यानी सी को हटा दिया। सेम मैनर में जिस तरह से डी ने प्रेफरेंस दी थी, अब सी ने भी दी होगी। अब राउंड, अब थर्ड राउंड खोला जाएगा, ठीक है। The second preference votes from the twenty ballot paper, third preference from the twenty ballot paper gets transfer to one preference votes. अब देखो क्या है, अब election ए और बी के बीच है। अब जाते जाते सी भाई साहब ने क्या बोला कि मेरे जो मेरे ट्वेंटी टू वोट्स थे उसमें से नाइन वोट दे देना आप ए को और बी को दे देना थर्टीन वोट्स। अब देखो फाइनली election कौन जीत गया, फाइनली election जीते आपके बी भाई साहब। जबकि यहाँ पे देखो स्टार्टिंग में ए के पास थर्टी फाइव वोट्स थे, पर ज़रूरी नहीं है कि ए एंड तक जीतता, जीता कौन, बी में। तो प्रोपोर्शनल Representation सिस्टम में यही होता है कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है, ये जब तक रिवील नहीं हो सकता जब तक फाइनली किसी को मेजोरिटी यानी fifty percent plus one vote ना मिल चुके हो। और ये मेथड आपको खुद समझने में लग रहा होगा कितना कॉम्प्लिकेटेड है, और अगर ये इंडिया की सारी पॉपुलेशन से करवाया जाए तो भाई पता नहीं कितने कितने सालों तक election चलता रहेगा, एक पर्सन भी हमारे यहाँ इलेक्ट होके नहीं आएगा, जिसकी वजह से हमने फर्स्ट पास दी पोस्ट को रखा हुआ है और प्रोपोर्शनल Representation को रखा हुआ है हमारे यहाँ president, vice president, Rajya Sabha, legislative council के लिए रखा हुआ है, ठीक है।